नहीं, चचा कह रहे हैं जो है कि सपा आएगी और हैं बहुजन समाजवादी पार्टी के विधानसभा प्रभारी, लेकिन आएगी भारतीय जनता पार्टी और पूर्ण बहुमत से आएगी।
हाँ। हाँ।
यहाँ से संभव नहीं है,
हाँ।
अब ये दबाव में कह रहे हैं,
संभव नहीं है। मैं जा मैं किसी के दबाव नहीं हूँ, कोई किसी कर्जा नहीं खाता। मतदाता स्वतंत्र है, मतदाता बोल नहीं रहा, जिसके पास जो है वो करेगा।
हम्म
हमारी वोट हमको मिलेगी, आपको जो है आपको मिलेगी, लेकिन आप में फिफ्टी परसेंट हमारे पास वोट है।
अब ऐसा समझ लीजिए आप, यहाँ पे ब्राह्मण जो है पचासी हज़ार वोट है, पैंतीस हज़ार क्षत्रिय हैं, पैंतीस हज़ार वैश्य हैं और बिंद का निषाद पार्टी का वोट भारतीय जनता पार्टी के साथ है।
हम्म
मौर्य जितने हैं भारतीय जनता एक लाख पार हैं अभी, और बाकी सब अभी साठ पैंसठ तक बहुत उड़ के मैक्सिमम पहुंचे हैं।
आपको क्या लग रहा है?
इन्हीं के जाति समीकरण का अर्थ में मैं बता रहा हूँ आपको।
इनको फिफ्टी परसेंट वोट हमारे पास स्वयं है, फिफ्टी परसेंट ब्राह्मण वोट हमारे साथ है, बहुजन समाज पार्टी के साथ है।
है हमारे साथ मतलब? अच्छा, अब जरा इन दोनों का परिचय करा दें और यहाँ बता दें कि मैं क्यों रुक गया। दरअसल मैं जा रहा हूँ प्रयागराज से जौनपुर होते हुए, आगे कहाँ जाऊँगा नहीं पता, कई ज़िले हैं, कुछ जगह चुनाव तीन मार्च को है, कुछ जगह सात को है। आप जरा बैठ जाइए, चुनाव है। सड़क के किनारे दो तीन चाय के ठीहे दिखे तो मैं दो तीन चाय के ठीहों पर समझने के लिए रुक गया है कौन सा इलाका है। तो पता है, बताया गया कि ये जौनपुर ज़िले का क्या नाम है,
ये सर मुगरा बादशाहपुर है
मुंगरा बादशाहपुर इलाका है, विधानसभा। जौनपुर ज़िले में नौ सीटें हैं, नौ सीटें जौनपुर ज़िले में नौ सीटें हैं, प्रयागराज और आजमगढ़ के बीच में है।
जी। हाँ, तीन सौ अड़सठ है ये।
दिलचस्प बात यह है कि नौ सीटों में दो हज़ार सत्रह में बीजेपी चार जीती, सपा तीन, बसपा एक, अपना दल एक। लेकिन उससे पीछे अगर चले जाएंगे बारह में तो सपा सात जीती थी, बीजेपी एक, कांग्रेस एक। अब बाकी समीकरण जाती है इन्होंने बताया, लेकिन मैं यहाँ रुका क्यों ये बताता हूँ। चाय की दुकान पर ये दो तीन लोग दिखे और ये चाय वाले, पहले इनसे पूछने लगा यहाँ क्या माहौल है, कौन भारी है, कौन हल्का है, कौन तेज चल रहा है। तो उसी बीच बातचीत कर रहा था तो ये भाई साहब मोटरसाइकिल से रुक गए, बीजेपी समर्थक, ये बताने लगे बीजेपी जीत रही है पक्के तौर पर। और इनसे जब बात कर रहा था तो इनकी एंट्री हुई, और इनकी एंट्री हुई है चाय पीने के लिए, तो फिर इनसे पूछने लगा तो इन्होंने कहा धीरे से कि देखिए ऐसा है कि मैं तो हूँ बीएसपी का विधानसभा का प्रभारी, लेकिन पक्के तौर पर बोल रहा हूँ यहाँ से जीत सपा रही है, क्योंकि सपा का बेस बहुत मजबूत है और मजबूत होने के कई फैक्टर इन्होंने बता दिए। और उसके बाद इन दोनों में बात हो रही थी तो बात ऐसे शुरू हुई। क्यों ऐसा लग रहा है आपको जो आपने बताया शुरू होने के पहले,
नहीं, जो सत्यता है, जो सत्यता है वो तो बोलना ही पड़ेगा
तो क्या सत्यता है? पहले अपना नाम बताओ आप।
जी। मैं संजय चौधरी बोल रहा हूँ।
संजय चौधरी, तो क्या सत्यता है, कैसे?
सत्यता यही है कि यहाँ सपा बसपा लड़ रही है, बीजेपी लड़ाई के बाहर चल रही है।
हाँ हम्म नहीं तो उस सत्यता में जो आपने पहले बोल दिया शुरू
हाँ, तो जैसे सपा जीत जाए बसपा तो हम एक ही जीतेंगे, तीसरा जीतने वाला नहीं है, बसपा की सीट है ये।
नहीं, लेकिन जो आप कैमरा शुरू होने के पहले जो आप बोले वो तो दोहरा दीजिए।
नहीं, वो क्या बोले, जो सत्यता हमने आपको बता दी है, सत्यता क्या है।
इन्होंने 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 कैमरा शुरू होने के पहले सही था, अब जो आपने बताया मैं रिपीट कर रहा हूँ।
<laughs> सही बात बता दिया जो सही था। देखिए, मैं मैं एक पार्टी से संबंधित हूँ और दूसरी प्रचार नहीं कर सकता।
इन्होंने हाँ हाँ अच्छा चलिए नहीं कर सकते, लेकिन इन्होंने कहा कि देखिए मैं बी एस पी से जुड़ा हूं, लेकिन हकीकत यह है कि समाजवादी पार्टी का वोट का जो बेस है वो मजबूत है, बढ़िया है, जिसमें यादव है, मुस्लिम है, इन्होंने कहा कुर्मी वोट काफी मिल रहा है, और क्या बोले आप, एक दो और बोले, पासी कुछ वोट मिल रहा है। इनके मुताबिक सपा यहाँ मजबूत है, नंबर वन है। अब बाकी बसपा और बी जे पी है जिसका जिक्र कर रहे थे। तो ये बताइए, आ, समझते और समझाते हुए थोड़ा यहाँ के समीकरण को भी जरा समझें, और कौन विधायक हैं यहाँ से? विधायक हैं, हाँ
सुषमा पटेल जी थी, इसे पे सुषमा पटेल जी जीती बी एस पी से।
हाँ हाँ हम्म
हाँ, अभी ये भी बी एस पी की सीट मानी जाती है, हमेशा बी एस पी जीतती है।
हाँ।
बी एस पी से जो लड़ेगा बी एस पी से लड़ेगा।
तो सुषमा पटेल जो जीती यहाँ से वो चली गई समाजवादी पार्टी में, और वो किसी दूसरे विधानसभा चुनाव लड़ रही हैं।
हाँ, समाजवादी पार्टी में चलेगी, वो मड़ियाव से लड़ रही हैं।
और यहाँ से सपा के कैंडिडेट कौन है?
सपा के ये पंकज पटेल हैं,
सपा के कैंडिडेट यहाँ से हैं पंकज पटेल।
पंकज पटेल हैं।
अच्छा, और हाँ पंकज पटेल हैं, बसपा के दिनेश शुक्ला हैं, बड़ा दिलचस्प है, शुक्ला जी बसपा से हैं, और बी जे पी के अजय शंकर दुबे हैं।
हाँ, दिनेश शुक्ला जी।
तो दुबे जी, शुक्ला जी दो पार्टी में हो गए। कांग्रेस के प्रमोद सिंह है, तो प्रमोद सिंह किस बिरादरी के से?
ये साउथ के हैं, साउथ से हैं, चेन्नई से।
साउथ के, चेन्नई से यहाँ के चुनाव लड़ रहे हैं, वो कैसे भाई?
हाँ जी जी, यहीं से मूल रूप से बस गए वो प्रमोद सिंह जी, और मतलब बहुत पहले उनकी एक पीढ़ी पहले आई थी, अभी वो यहाँ पे रह रहे हैं, प्रॉपर यहीं के निवासी हो गए हैं।
अच्छा हम्म अच्छा, आप ये बताओ, जैसे इसमें दो ब्राह्मण कैंडिडेट हैं, बसपा के शुक्ला जी, और ये आपको पता होगा कि बी एस पी लगातार कोशिश कर रही थी और कर रही है कि ब्राह्मण वोट जुड़े, इसलिए जब चुनाव का ऐलान भी नहीं हुआ था पाँच छः महीने पहले, सात महीने पहले, तभी सतीश मिश्रा प्रबुद्ध सम्मेलन कर रहे थे जिलों जिलों में ब्राह्मण को लाने के लिए। एक भाषण उनका चर्चित अक्सर देते थे कि दलित और ब्राह्मण ही जुड़ जाए तो छत्तीस परसेंट हो जाएगा, हमारी सरकार बन जाएगी। तो ये लगता है ये जो ब्राह्मण बी एस पी के कैंडिडेट हैं दिनेश शुक्ला,
सर हम आपको बता दें, आज से पंद्रह बीस दिन पहले यही दिनेश शुक्ला बी जे पी में थे, संघ से थे, आप भी संघ से हैं, वो संघ से जुड़े थे, उनको टिकट नहीं मिला तो संघ छोड़ के अभी बसपा में ज्वाइन कर लिए हैं। और जातीय समीकरण के आधार पे तो इस समय जो ब्राह्मण है, जो क्षत्रिय है, जो वैश्य लाभी है, पटेल में अनुप्रिया पटेल जी की वजह से तीस परसेंट पटेल हमारे साथ है, ज़्यादा नहीं हम तीस परसेंट ले रहे हैं।
हाँ
और इसी के श्रीवास्तव है, कायस्थ हमारे साथ में है, जो है बिंद बिरादरी हमारे साथ में है। ये अगर ये जातीय समीकरण के आधार पर देखते हैं तो एक लाख पार हैं हम। अगर
हम मतलब आप बी जे पी के कार्यकर्ता हो क्या?
जी नहीं, कार्यकर्ता नहीं है, किसी पार्टी से नहीं जुड़े हैं, हम स्वतंत्र रूप से हैं।
अच्छा,
और जो हमारे यहाँ विधानसभा से लड़ रहे हैं वो ऐसा चाहते हैं कि वो युवा में उनका अलग एक छाप है। और विकास के नज़रिए से आप देखेंगे तो बाबा जैसी सरकार नहीं है, निस्वार्थ भाव से बाबा जी सेवा करते हैं, वैसे अजय शंकर दुबे जी हैं, निस्वार्थ भाव से जनता की सेवा करते हैं वो।
अब जरा इनका कुछ जवाब है आपका, चूंकि मैं यहाँ का उतना समीकरण।
अजय अजय शंकर अजय शंकर व्यक्तिगत ठीक हैं, बीजेपी में से अगर नहीं लड़े होते तो वाकई जीतते, लेकिन बीजेपी की वजह से इनकी वोट माइनस हो गई।
हम्म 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 तो हाँ,
इस बार आप देख लीजिएगा, ब्राह्मण हमारे साथ फिफ्टी परसेंट है, फिफ्टी परसेंट है बीएसपी साथ में, बहुत अच्छी फैक्टर दे रहा है।
अच्छा, बीएसपी के साथ, अच्छा। और अब जैसे यहाँ ब्राह्मण आपके साथ है, क्या आपके साथ नहीं है वो भी बताइए।
क्या नहीं है, कौन नहीं है?
हाँ हाँ
हम किसी के विरोधी, हम तो सर समाज की बड़ा बात करते हैं ना।
हाँ
हमारी पार्टी सर समाज की लड़ाई लड़ती है, किसी एक बिरादरी की लड़ाई नहीं लड़ती, सबका विकास चाहती है।
हम्म हम्म तो जैसे आपने कहा शुरू में, अब ये जातिगत आंकड़े अगर गलत है तो आप लोग बताइएगा कि इस सीट पर मुंगरा बादशाहपुर सीट पर एससी समाज का वोट पैंसठ हजार, लेकिन ब्राह्मण नंबर एक पर है, अस्सी हजार वोट ब्राह्मणों के लगभग, ब्राह्मण बहुल कह सकते हैं फिर इस सीट को, इसीलिए बीएसपी और बीजेपी के दोनों उम्मीदवार ब्राह्मण हैं।
हाँ आती है।
पटेल साठ हजार, तो पटेल क्या लग रहा है इस बार चुनाव में, पटेल कितने किधर
नहीं, पटेल बहुत अगर कटेगा दस बीस परसेंट कट जाएगा।
किधर कट के जाएगा, किधर कटेगा और किधर जाएगा,
हाँ नहीं कटेगा तो थोड़ा बीजेपी में जा सकता है, लेकिन जो सब ज़्यादा समझदार लोग जो हैं सब साइकिल में चले गए पटेल लोग
और ज्यादा किधर जाएगा? साइकिल में चले गए पटेल लोग, परिचय इनका है कि ये बीएसपी के हैं। हाँ।
जी।
उसके बाद यादव चालीस हजार है, वो किधर साइकिल में रहेंगे।
हाँ वो भी रहेंगे, वो भी हाँ वो भी साइकिल में रहेंगे।
उसके बाद मुस्लिम बीस हजार है, साइकिल में रहेंगे, नहीं कटने वाले।
मुस्लिम भी रहेगा, हाँ वो भी नहीं कटने वाला इधर।
चौहान पंद्रह हजार है,
चौहान में बटेगा वो, चौहान में बीएसपी भी पा रही है, वो भी पा रहे हैं, दोनों पा।
किधर किधर। उसके बाद वैश्य छब्बीस हजार।
भाई छब्बीस हजार है, कितना पढ़ना ही है उनका, कितना पढ़ना है।
हाँ, तो मतलब सही बात, तो भाई अधिक से पचास से साठ फीसदी वोट पड़ता है, फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जाएंगे किधर।
<laughs> हाँ तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, नहीं वो बीजेपी में चले जाएंगे। लेकिन कुछ जो नाराज हैं इनके सरकार से पीड़ित हैं, वो बसपा के साथ चल रहे हैं।
हम्म उसके बाद ठाकुर तीस हजार,
ठाकुर तीस हजार है, ठाकुर भी देखिए उनकी माया है, मतदाता है, स्वतंत्र हैं ज़्यादातर, लेकिन रहेंगे थोड़ा बीएसपी के साथ भी रहेंगे।
नहीं वो ज्यादातर जाएंगे बीजेपी के साथ। उसके बाद अब आता है एससी समाज का वोट पैंसठ हजार है, दलित। हाँ, पैंसठ हजार में आप बता सकते हैं कि उसमें जाटो उधर हम लोग बोलते हैं, इधर जो जाति बोलते हैं मैं उसका जिक्र नाम नहीं लूँ।
इधर यहाँ हमारे यहाँ चौधरी हैं और हरिजन हैं और सरोज हैं।
हाँ हाँ, तो सरोज मतलब पासी, तो इसमें ये पैंसठ हजार में आपके पास कितना है, बीजेपी और सपा के पास कितना जा रहा है,
हमारे पास पैंतालीस हजार तक वोट एकदम फाइट पड़ना ही पड़ना हमारी बीएसपी।
जो बीएसपी का परंपरागत वोट है?
यस हाँ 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 वो बरकरार है, उसमें कटना नहीं है, इजाफा हो रहा है मेरा।
पैंतालीस हजार तो वो ना, पैंसठ पैंसठ हजार जो वोट है उसमें वोट कितना पड़ेगा उस पर तय होगा ना, साठ फीसदी पड़ेगा।
पैंसठ पैंतालीस लेंगे हम, पैंतालीस बढ़ता है हमेशा, एक भी वोट कटना नहीं उसका।
अरे पैंतालीस तब ले लें। अच्छा, पैंसठ हजार टोटल है,
हाँ
ये
पैंतालीस पड़ जाता है।
पैंतालीस बढ़ता है उसका।
श्रीमान इनके हिसाब से लगता है वर्तमान जो मछली शहर के सांसद हैं बीपी सरोज जी,
हमारे यहाँ कोई
हाँ
अब उनके पास दस पाँच हजार वोट भी ना उनकी बिरादरी का हो तो ऐसा हो नहीं सकता।
कमाने नहीं जाता।
वो अपनी बिरादरी से वोट लेके वो सांसद बने हैं, माननीय बने हैं, और उनके पास जरूर अपनी बिरादरी का वोट है और मिलेगा।
हाँ
और जहाँ वो रहेंगे वो बीजेपी में पूरी तरह से,
मछली शहर सांसद तो बीजेपी के हैं। हाँ हाँ, पासी है, पा, पासी है।
हाँ बीजेपी के हैं और बीपी सरोज हैं, दलित हैं और उनका हाँ पास ही पूरा प्रयास जो है उनका जो है, नहीं नहीं यहाँ मतलब है यहीं हमारे विधानसभा का है, बगल में उनका गाँव है, बगल में घर है।
हाँ हाँ
अब ये लोग नहीं जाते हैं, विरोधी हैं तो अलग बात है।
हाँ, तो अब ये बताओ, ये पहली बार छः महीने से मैं घूम रहा हूँ यूपी में, पहली बार आप जैसा कोई ईमानदार आदमी मिला है जो बंधा किसी और पार्टी से है और विधानसभा क्या बोलते हैं, विधानसभा अध्यक्ष हैं जिले के, जिले के ये, ये, ये विधान और हैं बी एस पी के, और सपा की जीत का ऐलान कर रहे हैं या सपा को बट
नहीं ऐसा है भाई, ऐलान नहीं कर रहा हूँ।
मतलब बता रहे हैं कि वो
ऐलान तो मेरी सरकार बनने जाए तो हम उसके उसका ऐलान क्यों करूँगा?
मतलब उसके साथ मतलब अच्छा गवर्नमेंट बने
बसपा की सर गवर्नमेंट बनने जा रही तो क्यों करूँगा? लेकिन जो वोट का फैक्टर बता रहे हैं वो उसको बता दिया पर लेकिन मेरी जो है सरकार बनने जाए तो हमारी पार्टी की वोट उधर थोड़ी जाएगी, एक भी वोट नहीं जाएगा, सब बसपा को जाएगा।
वो ज़्यादा है। चलिए तो आप जरा यहीं रुकिए, अब जरा हम दो तीन लोगों से बात करते हैं और यहीं रुकिएगा आप। आपका क्या शुभ नाम है?
मोहम्मद लतीफ़।
लतीफ़ जी। तो मुस्लिम भी यहाँ इस मुंगरा बादशाहपुर में लगभग बीस हज़ार हैं। तो उम्मीदवार जो यहाँ चारों पार्टी के हैं, तो आप क्या सोच रहे हो इस बात? सरकार किसकी लगती है आप लोग बनाना चाहते हो?
अखिलेश। अखिलेश।
क्यों
वो अब बस हम लोग उनको देना चाहते हैं बस, और क्या।
क्यों?
अच्छे आदमी हैं, ठीक है, काम भी किए हैं, पहले भी काम अच्छा किए हैं,
आप बैठे रहो, अभी बात करेंगे जरा आप लोगों से, बैठे रहो। हाँ
काम भी पहले वो अच्छा किए थे, ऐसा कुछ नहीं है।
हाँ हाँ,
हाँ, काम भी सही किए हैं और उनको लो, लोग चाहते भी हैं,
अरे सुनो ना, बीच में डिस्टर्ब हो जाएंगे, बैठे रहो ना, अभी रिकॉर्ड कर रहे हैं। हाँ
उनको भी चाहते हैं, अच्छे आदमी हैं, सही हैं।
हाँ हाँ, आप जरा इधर भी, हाँ एक मिनट आपका, हाँ बताइए क्या नाम है आपका?
मौर्य जी से पूछिए,
राम अचल राम अचल मौर्य।
मौर्य। हाँ, तो रामअचल मौर्य जी, दो दो मौर्य हैं इस बार, एक उधर स्वामी प्रसाद मौर्य आ गए जो सपा में, एक केशव मौर्य है जो बीजेपी में।
हाँ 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 हाँ।
तो आप रामअचल मौर्य जी इस बार क्या सोच रहे हो?
हम तो यही सर सोच रहे हैं कि बीजेपी ही बनेगी।
बीजेपी ही क्यों, ये थोड़ा समझा दो।
हम्म। अरे क्यों, अब मौर्य जी थे लेकिन पार्टी अपनी आप अपना अस्तित्व खत्म कर दिए, दल बदलू में हो गए, उसका तो प्रभाव अलग ही पड़ेगा।
हम्म हम्म क्या करते हो आप?
कुछ नहीं करते, खेती बाड़ी करते हैं।
अच्छा, तो यहाँ मौर्य वोट कितना है?
अब मौर्य
बीस हजार के आसपास है, बीस हजार, अठारह हजार, बीस हजार, अठारह से बीस के बीच में है।
हम्म बीस हजार मौर्य है। तो तो मौर्य वोट कितना बटेगा इधर कितना उधर?
मौर्य कुछ जो है थोड़ा बहुत बसपा में जा सकते हैं, नहीं तो बीजेपी में जाएंगे।
मौर्य थोड़े बहुत बसपा, थोड़े बहुत बीजेपी। आ, आपका शुभ नाम?
दयाशंकर
दयाशंकर पूरा
दयाशंकर बिंद।
बिंद। हाँ बिंद। अब दयाशंकर आप बताओ, सवाल तो आप समझ गए होंगे, वही गांव-गांव ऐसे घूमते रहते हैं, अचानक इस चाय की दुकान पे आ गए। तो अब तो यहाँ चुनाव है, यहाँ चुनाव है तीसरे दौर, आखिरी दौर में, सात तारीख को चुनाव है, है? सात को है ना?
आखिरी दौर में चुनाव है।
मैं सर यही चाहता हूँ, फिर जो सरकार थी वही रहना चाहिए।
हाँ, हम्म
मैं यही जनता से अपील करता हूँ, मगर हमारा ये क्षेत्र नहीं है, मैं दूसरे क्षेत्र से हूँ, रानीगंज।
हम्म अच्छा,
मगर मैं यही चाहता हूँ बीजेपी सरकार रहे, बहुत अच्छा गुंडा राज हटा, बहुत सारी सुविधाओं गरीबों को, हर गरीब को सुविधा मिली, हर चीज़ों को लाभ मिल रहा है, हर कोई जात हो या पात हो, फ्री फ्री राशन मिल रहा है, जो गरीब के पास पहुंच पा रहा है।
हाँ,
ऐसा कोई सरकार नहीं गरीब को पहुंचा रही थी, मगर ये गरीब को पहुंचा रही है।
पाँच कुंटल जो खिलाए देते हैं ना, क्या चढ़ावा तो नहीं जानकारी जो पाँच कुंटल खिला दे रहे साढ़ से, रात में डंडा लेके हम लोग हड़ा हड़ा करते ही, ओकर इंतजाम बात हो सरकार के पास।
तो राशन तो जैसे है? क्या क्या
रात दिन हम लोग जाग रहे हैं, ठंडी में बीमार हो जा रहे हैं।
की डिलीवरी तो योगी जी करवा रहे हैं,
है?
इसके पहले कभी नहीं डिलीवरी हुई, कभी साल नहीं छूटा था।
मवेशी हमारे हैं, जिम्मेदारी हमारी होनी चाहिए। हाँ, अखिलेश राम सब कट जात रहा।
हाँ
तो ये ले जाए खियावे का, हमारे सब अनाज चाहे खियावत है, हमारे पाँच किलो परिवार चले।
हाँ, लेकिन ये बताओ जो आपने समझा बोला ठीक है,
मैं किसी सरकार की बुराई भी नहीं कर रहा हूँ, मैं जो मैं किस हाँ मैं किसी सरकार को भाई बुराई भी नहीं कर रहा हूँ, मगर मैं ये कह रहा हूँ जो जो हम गरीब हैं, अभी जो मिला लाभ वो मैं बता रहा हूँ, और मैं किसी सरकार की बुराई नहीं कर रहा हूँ,
अब ये बताओ, एक चीज बता दो, तो ये बताओ ना, चलो अच्छा कर रहे हो। अब ये बताओ, ये बताओ, ये है जो अनाज जो है, सुनो तो इधर, अनाज जो है इकतीस मार्च तक मिलना है, उसके बाद बंद है। वो कोरोना की वजह से था, वो चुनाव में थोड़ा एक्सटेंड हो गया, तो अनाज तो बंद हो जाएगा इकतीस मार्च के बाद, फिर ये अनाज
तो भी हम यही चाहते हैं यही सरकार रहे।
ये सरकार रहे। हाँ, ये मुद्दा हुआ ना। हाँ, कोई बात नहीं, आपने अपनी बात सफाई से कही, कहना चाहिए।
मैं और किसी सरकार की बुराई नहीं करता कर रहा हूँ सर।
पाँच किलो राशन ले खाइए, बच्चों को बोलिए कि चले चाट पटा बेचे, थाली बजावे, इसी से आगे बढ़ता, घर द्वार बने ना तो हर सबके जनता तब हो जब नौकरी पाए, उसका बच्चा बेटा पढ़ेगा, आगे बढ़ेगा, तब उसका विकास होगा। ताली बजाने से विकास देश का नहीं होने वाला है। बाबा जी होश में होना चाहिए, जनता जागरूक है, अब हर हर नहीं कहेगी, अब तो हड़ा हड़ा कहेगी।
अच्छा चलिए अब बैठिए। वैसे लोग कहते हैं कि बहन जी बहुत मजबूती से चुनाव नहीं लड़ रही हैं।
बहन जी के वर्कर इतने मजबूत हैं, उनको जरूरत ही नहीं है
हाँ,
श्रीमान
एक मिनट एक मिनट, इतने
परेशान होने की। हमारे वर्कर एक एक बूथ पे वर्क कर रहे हैं, निःशुल्क मेहनत करते हैं, ईमानदारी से काम करते हैं। लोग पैसा पाते प्रचार कर ले, लेकिन हम लोग पैसे के चक्कर नहीं रहते। हम लोग पूरा जी लाइफ लगा दिए। हमारे जो लोग हैं वर्कर हैं, ईमानदारी से एक एक बूथ पे वर्क कर रहे हैं एकदम।
इतने ईमानदारी से कर रहे हो कि आप पहले ही बोल रहे हो कि हाँ सपा मजबूत है?
वो सब ना, ये सब बात नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल यही बात है, ये बात है।
आप मुझसे तगड़े हो तो हम कहेंगे हम मुझसे पतले हो।
नहीं, ये ईमानदारी है, मैं इसके इसकी तारीफ करूंगा।
हम क्यों कहें आप पतले हैं?
हाँ सही बात है, लेकिन लेकिन
लेकिन हो सकता है मेरा दाव सही पड़ जाए, आप चित पड़ जाए।
लेकिन आप जानते हो ऐसा जब यहाँ क्या होता है, जमानत जब जिसकी हो रही होती है वो भी कहता है हम जीतेंगे, लेकिन आप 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 तगड़े हो, आप कहोगे कि हम हमसे ज़्यादा मजबूत सपा है, तो आप तो पहले लोग मान लेंगे आप हार मान लिए।
नहीं नहीं, ये गलत बात है। नहीं ओ नहीं नहीं नहीं, कैसे हार मानेंगे, कैसे हार मानेंगे?
हाँ
वोटिया पड़े तब हार समझ में आए कि हारे के जीते।
चलिए बैठिए जरा, आप बैठिए बैठिए, वटिया पड़ेगा तब।
हाँ, वोटिया पड़े थे।
आपका क्या नाम है?
शशि प्रकाश यादव।
थोड़ा पीछे हटिए। तो यादव वोट भी यहाँ देख रहे हैं चालीस हजार है, तो क्या है। हालांकि एक और दिलचस्प, जौनपुर सदर जो है वहाँ बीजेपी के जो सीटिंग विधायक हैं वो यादव है, नाम भूल रहा हूँ, क्या नाम है जो है?
गिरीश चंद्र यादव।
हाँ, गिरीश चंद्र यादव, हाँ राज्य मंत्री भी है और वो दोबारा चुनाव लड़ रहे हैं।
हाँ, राज्य मंत्री।
तो मैं वहां जा रहा हूं देखने कि वहां क्या वजह है कि गिरीश चंद्र यादव, यादव जब बात होती है तो Akhilesh Yadav के वोट बैंक की बात होने लगती है, लेकिन वहां गिरीश चंद्र यादव बीजेपी से जीते सत्रह में और अभी फिर से चुनाव मैदान में, उनके सामने जो बाकी उम्मीदवार हैं उन पर भी बात होगी। लेकिन हाँ चलिए वापस आते हैं।
लेकिन वो यादव बिरादरी की कोई समस्या रख नहीं पाए विधानसभा भवन में।
हम्म अरे भाई, ऐसे भी किसी नेता को किसी बिरादरी की समस्या क्यों करनी चाहिए?
हाँ, जैसे जो कुछ बात रखनी चाहिए यादव क्या समस्या है, कोई परेशानी ले जाओ वो सु, वो वो सुन नहीं पाते।
यादव की अलग समस्या क्यों होगी, वो पटेल साहब की अलग समस्या क्यों होगी?
नहीं, जैसे कि अगर यादव का आप बता रहे हैं कि उनका चेहरा यादव के लिए जौनपुर में है, तो यादव की बात रख नहीं पाए तो कैसे माना जाए कि गिरीश चंद्र यादव कामयाब हुए।
हम्म हम्म तो आप किस किसकी सरकार चाहते हो?
समाजवादी पार्टी सरकार चाहते हैं।
चलो, आपका क्या शुभ नाम है?
मैं तो बता मोहम्मद लतीफ़ मेरा।
अच्छा, आपसे बात हो गई मेरी, अब जरा वापस आते हैं। नेताजी, आपने जो है अपनी पार्टी का नुकसान कर दिया है आज,
नहीं नहीं, मेरा नुकसान हो नहीं सकता। मतदाता जानता है, नेता हमेशा सच्चा बोलता है, किसी के ताबेगिर नहीं है, किसी का किसी का बनुआ गुलाम नहीं है।
लेकिन मैं आपकी तारीफ करूंगा आज, आपकी ईमानदारी की मैं तारीफ करूंगा। आपका एक बार नाम फिर से बताइए आप।
मैं संजय चौधरी हूँ, कभी झूठ न बोला, जनता न बोलूँगा, सब दिन इनका सेवा किया हूँ और करता रहूँगा।
हाँ, मैं इनकी तारीफ करूंगा भाई। देखिए क्या होता है, बहुत हिपोक्रेसी होती है नेताओं में, ऊपर से लेकर नीचे तक। जो पता है कि जिसे हारना है वो भी कहेगा हम जीत रहे हैं, जिसे पाँच सौ वोट नतीजों में आता है वो भी कहता है चुनाव के पहले हम जीत रहे हैं, और बाकी तो बड़ी बड़ी बातें, हवा में पतंग उड़ाना, ये तो लोगों की फितरत होती है नेताओं की। लेकिन इनकी इसलिए तारीफ करूंगा कि पहले जो बातें इन्होंने ऑफ रिकॉर्ड कह दी, जब मैं बात कर रहा था उस समय कैमरा रोल नहीं था, वही बात इन्होंने ऑन रिकॉर्ड भी एक तरह से कही, और जबकि ये बीएसपी से है। अब इनका कहना है कि जो सामने वाला अगर तगड़ा दिख रहा है तो हम उसको तगड़ा कहेंगे, तो अच्छी बात है आपकी, इसकी तारीफ होनी चाहिए। जरा पीछे बात करते हो आप लोग यहीं बैठे रहिए, थोड़ा पीछे हटिएगा, जगह दीजिएगा। आपका शुभ नाम क्या है? ये मोची है, देखिए जूते की सिलाई कर रहे हैं।
हाँ।
क्या नाम है आपका?
मुन्ना।
मुन्ना। तो कब से यहाँ बैठ रहे हो आप?
हाँ। ये हमका हो गया पचपन साठ साल।
हम्म साठ साल से इसी जगह पे बैठ रहे हो, यहीं पे जूता?
हाँ।
साठ साल से। की उम्र कितनी आपकी?
हम अब कुंडली ले नहीं हैं।
अच्छा, पचपन साठ साल से यहीं पे इसी जगह पे,
हाँ हाँ, नात पनत हो नातिक बियाह कर रहे हैं।
और ऐसे ही लगा के आप।
हाँ हाँ, पहले हम जानवर हटाते थे।
अच्छा,
हाँ हाँ, अब नर्स काम चल रहा है।
तो ये भी एक जीवन है कि पचास साल से यहीं इसी जगह यही आ, क्या कहें तीन बाय साढ़े तीन बाय ढाई का ये छोटा सा प्लास्टिक का, या कहें इसको क्या बोलते हो, कट्टा कट्टा बिछा है, कुछ जूते हैं इनके, पॉलिश के कुछ सामान हैं और यहाँ बैठे हैं।
हाँ साहब, हाँ उम्र बिताए दे। हाँ हम्म
और ये है जौनपुर ज़िले का मुंगरा बादशाहपुर। हाँ, तो आपके हिसाब से इस बार क्या लग रहा है, किसकी बनवाना चाह रहे हो आप लोग?
हाँ हाँ
किसकी आप बनवाना चाह रहे हो?
अनुभव हुआ था
सरकार किसकी बनवाना चाह रहे हो आप?
केका बनाई।
अरे केका बनाई हम काहे बताइए, आप बताओ केका बनाई।
हाँ नहीं मार दे तब
अरे कोई नहीं मारता, सब बोलता है अपनी बात, आपको जो भी कहना आप बोलो, अपन बात बताओ।
है अगले से नहीं
अखिलेश, अच्छा काहे ये बताओ,
गलत वक्तव्य देने लगेंगे आप, कर दीजिएगा हमारा लाइव।
काहे काहे है क्या?
बात करें मोदी ठीक है।
अरे ये तो वो जव्वल बुझा रहे हो भाई, कैमरे पे बोल रहे हो धीरे से अखिलेश और कान में बोल रहे हो मोदी ठीक है। अब मोदी काहे ठीक है ये बताओ,
गरीब को देखा तो है,
गरीब को देखा तो कान बताओ
गरीब को देखा तो सुरक्षा गार्ड लगाए हुए है, कुछ भी लड़ाई ले तो ऐसे का मतलब है, हैं?
है। अच्छा
जनता के ऊपर तो नहीं आ रही है, हैं?
हाँ, क्या नहीं आ रही है, क्या नहीं आ रही है,
क्या आ रही है, हैं? है? झगड़ा को कोई नहीं हो रही है, शांति है, हैं?
नहीं हो रही है, शांति है ये बोल रहे हो। अच्छा हाँ, अब पहले किसको वोट दिया था?
हाँ पहले पहले वोट हम दिए थे इनका क्या कहते हैं अखिलेश दिए थे,
हम्म, अच्छा, अब बहन जी को कभी दिया है कि नहीं? मायावती, हाँ हाँ, कितना बार?
मायावती क्या, हाँ हाँ दिए थे। हाँ अरे पाँच साल दस साल पहले।
अच्छा, उसके बाद अखिलेश को दिए। आप इस बार,
अब इस बार जो है
पिछले बार किसको दिए
हमारा तो स्टे चल रहा है
हैं? किसका चल रहा है?
इस समय, तो वह हमका अनुभव नहीं दिखा है,
हाँ हाँ,
लेकिन वोट देंगे वही कि जब सब जनता वही भरवारित रहेगी तब।
किसको?
है
कान बोल दो।
मोदी को देंगे।
चलो ठीक है, इन्होंने कान में जो बात अपनी बताई है मेरे ऑडियो में होगा। और अब ये पान वाले भाई साहब हैं, ज़मीन पर बैठने में घुटने में असर कर गया थोड़ी देर में। क्या शुभ नाम है आपका?
रामचरण यादव।
रामचरण, रामचरण यादव। पत्ता काट रहे हो पान का, इधर अब बनारस नज़दीक है, बनारसी पान के में और इसमें क्या फ़र्क है?
ऐसे बात है, ये बनारस के पान कलकत्ता से आता है बनारस, और बनारसी वही मंडी है, इसलिए इसका नाम भी बनारसी पड़ गया है।
हाँ, बनारसी पान है। तो पान हम खाते नहीं है, नहीं तो हम एक चाप लेते हैं अभी बनारसी पान। तो क्या लग रहा है इधर?
इधर भाई दोनों की लड़ाई है, भाजपा और सपा की।
हम्म,
और उसके बाद देखो तो किस किधर पड़ना भारी पड़ता है।
अच्छा, तो आप लोग किधर हो?
हम लोग तो भाई देखो यादव जात है, अगर किसी को देंगे तो कहेंगे सपा को दिए हैं, तो मजबूरी में हमको इसलिए कि यादव को बदनाम कर दिए हैं। कुछ यादव मिलकर यादव को बदनाम कर दिए हैं। अगर मैं दूसरे को वोट देता हूँ तो कहेंगे नहीं अखिलेश को दिए हैं, तो भाई मजबूरी में अखिलेश को देना पड़ेगा।
तो मतलब मजबूरी में दे रहे हो या मतलब बिरादर की बात?
अरे वही भाई बिरादर के नाते। हाँ, और तो हमको सरकार भी भाजपा भी नंबर एक थी, भाजपा भी नंबर एक सरकार थी, इसलिए वोट हमारे परिवार में बट जाएगी।
भाजपा भी? अच्छा,
थोड़ी वोट भाजपा में जाएगी, थोड़ी वोट सपा में जाएगी।
बड़ा दिलचस्प बात बता रहे हो। तो आपके परिवार में वोट कौन कौन है जो भाजपा में है, कौन कौन सपा में है?
ऐसी बात है, हम तो भाजपा में रहेंगे।
अरे अभी बोले अखिलेश, फिर बोले भाजपा।
नहीं माने हमारा भाई जो है भाजपा में जाएंगे, हम तो भाई देखो वो सपा में जाएंगे।
हाँ हाँ,
हम तो भाई देखो मोदी के नाते हमारे देश में ऐसे प्रधानमंत्री पहली बार मिले कि जो जहाँ पर सर झुका के खड़े होते थे, आज सीना तान के खड़े हो रहे हैं।
अच्छा
तो भाई देखो प्रधानमंत्री तो हमको मोदी ही जैसा चाहिए।
अच्छा,
कोरोना काल से लेकर आज तक साथ दे रहे हैं।
आप मुख्यमंत्री?
मुख्यमंत्री भाई योगी भी सही है, इसलिए
अरे भाई तो आप कंफ्यूज कर दे रहे हो, या अखिलेश भी बोल रहे हो, योगी भी बोल रहे हो।
अब भाई देखो अगर अखिलेश आ जाएंगे तो उसमें जो है सबको बोलने का अधिकार होता है।
हाँ हाँ हाँ
अगर योगी जी है तो भाई हिंदू के लिए तो मर रहे हैं हम।
हाँ, लेकिन मुसलमान तो परेशान हो रहे हैं।
अब भाई वो तो परेशान होंगे ही।
जातिवाद तो योगी ही की है, जातिवाद तो योगी जी ही की है।
हम्म है? हाँ, क्या नाम है आपका?
भावेश कुमार यादव।
इधर आ जाइए। अच्छा अच्छा, यादव जी हैं।
हाँ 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 हाँ
आप भी रुक गए, जा रहे थे इधर से, तो कैसे रुक गए यहाँ पे?
हाँ जा रहे थे बादशाह।
पान लेने रुके हैं या ऐसे ही कैमरा देख के रुके?
हाँ ऐसे रुके नहीं, ऐसे ही रुके, कैमरा ही आपके देख के रुक गए।
अच्छा, तो ये तो देखिए, ये तो भाई साहब तो कंफ्यूजन कर दिए, समझ में कुछ नहीं आया।
हाँ
अखिलेश भी बोल रहे हैं, योगी भी बोल रहे हैं, फिर अखिलेश बोल रहे हैं, फिर मोदी भी बोल रहे हैं।
भाई साहब क्या उनका योगी जी का अगर पांच काम गिना दे, मैं पैंतीस काम गिनाता हूँ अखिलेश जी का। कोई पांच काम गिना दे योगी जी का ही, मैं पैंतीस काम गिना देता हूँ।
चलो, लेकिन उसमें अब उस बहस में ये भी बचना चाहेंगे, दुकान उनकी पान की है, क्या है इस चक्कर में पड़ना। आप ये बताओ, आप जैकेट वाली, इतनी ठंड नहीं है लेकिन आपने पहन लिया है तो आ जाओ जरा। क्या नाम है आपका?
रणजीत जी, रणजीत यादव।
रंजीत, पूरा नाम? हम्म हम्म, यादव जी ही हो, साथी हो, तो किधर हो?
जी जी। नहीं, अखिलेश सरकार बननी चाहिए विकास के लिए।
का है विकास तो योगी जी कर रहे हैं इतना, वही कर रहे हैं बैठे हुए कि योगी जी
नहीं नहीं, वो हिसाब से नहीं हो रहा है।
तो बोल रहा योगी का अगर कोई पांच काम गिना दे, मैं पैंतीस काम अखिलेश का गिनाता हूँ।
विकास। अब यहाँ तो बीजेपी वाले पांच काम गिना देंगे। भाई ये कुछ पूछ रहे हैं जरा, ये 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 इन्हीं के बारे में वो सज्जन चले गए, लड़का चला गया, आपको बताया कि संघ के आप।
हैं? है तो बोलो ना, बोल क्यों नहीं रहे हो?
योगी जी का पांच काम गिना दे पांच साल में,
जी संघ से तो हैं।
तो बोल क्यों नहीं रहे? बोलने में इतना दस सेकंड क्यों लिया आपने?
नहीं नहीं संघ, मेरा नाम राजेंद्र कुमार शर्मा है जी।
क्या शुभ नाम है आपका? शर्मा है। इनको बता के गए एक बगल वाला के संघ के, तो ये कुछ पूछ रहे हैं।
योगी जी का अगर पांच काम गिनाओ आप, मैं पैंतीस काम गिना दे रहा हूँ।
मैं योगी जी की बात या किसी की बात मैं नहीं, राजनीतिक बात मैं नहीं करता, मैं राष्ट्रवाद की बात करता हूँ। पहले देश है उसके बाद हम हैं। मैं राष्ट्रवाद, देश हित की बात करता हूँ। सनातन रहना चाहिए, धर्म रहना चाहिए।
धर्म रहना चाहिए।
ये हिंदू हिंदू के नाते ये ये कोई माने ना माने, लेकिन हम लोग इसको राष्ट्र मानते हैं, ठीक है।
एक चीज
हम्म
बहरहाल
ठीक है, राष्ट्र होना चाहिए, लेकिन राष्ट्र के लोग को भी होना चाहिए।
हाँ हम्म
अगर राष्ट्र के लोग नहीं रहेंगे तो राष्ट्र कैसे रहेगा?
हम्म और उसमें हिंदू मुसलमान सिख ईसाई सब होना चाहिए।
यहाँ तो खाने के लिए मर रहे हैं। आप लोग बता रहे हैं हम ही खाली राष्ट्रवादी है, सब राष्ट्रवादी है, सबको भारत का गर्व है कि हम भारतीय हैं, हम
हम्म सही बात,
एक चीज ये
हिंदू हैं।
सही बात।
बताइए,
लाइसेंस दिखाना पड़ेगा हमको।
नहीं, हम करें हम हिंदू हैं क्यों? हम मुसलमान हैं तो भी हम भारत के नागरिक हैं।
हाँ? भारतीय हैं, हम भारतीय हैं, भारतीय हैं, लेकिन क्यों मुझे बांटा जाता है?
हाँ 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 हाँ
क्यों बांटता है?
हाँ
हम तो प्रमाण पत्र ले ही, हम ही नहीं राष्ट्रवादी, हमारे पास प्रमाण नहीं, हम राष्ट्रवादी नहीं होई, दूसरे बात खोइए।
हाँ हाँ
हम भी राष्ट्र के हैं, हम भी भारतीय हैं।
हम्म
आपको भारत का जिम्मेदारी दिया गया था, आप कहते मैं चौकीदार हूँ, चौकीदार हो, पूरे किसानों को चौकीदार बना दिए, पूरा देश बेचने काम कर, रेलवे बेच दिए, हवाई जहाज बेच दिए, हाँ वो
हम्म
जिस प्लेटफॉर्म पे पहले चाय बेचना शुरू किए उसी प्लेटफॉर्म को ही बेच दिया सबसे पहले।
प्लेन बेच दिए, हाँ यही यही जिम्मेदारी, यही चौकीदारी कर रहे हैं। मान ली हम पीएम साहब पूछना चाहता हूँ आपके चैनल के माध्यम से, यही चौकीदारी होती है, यही यही राष्ट्रवादी होती है कि आप जाइए, आप जिम्मेदारी ले लीजिए, उसके बाद धीरे धीरे खाली कर दीजिए, खोखला कर दीजिए, पूंजीपतियों को काम करिए आप।
अब ये कुछ जवाब दे दीजिए फिर आगे बढ़े हम।
देखिए, ये सब हमारे भाई हैं, ठीक है।
हम्म हम्म
इस देश में रहने वाले जितने भी लोग हैं,
उसमें चाहे मुस्लिम हो, चाहे हिंदू हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो।
कोई हो,
नहीं देखिए, पहली बात तो ये है कि ये आज कितने साल से मसला रहा, लेकिन अब बहरहाल उसको बैकग्राउंड में मैं बहुत ज़्यादा नहीं जान, जाना चाहता। जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे, बस।
हम्म
अच्छा एक चीज, बाप बेटा को पैदा करता है, बेटा बाप को पैदा करता है, ये इसका जवाब हमको दे।
हम्म
राम को योगी लाए कि योगी राम को लाए? अब इसका जवाब दीजिए हमको ना।
हम्म
बोला बोला जवाब दे फटाफट।
बाप बेटे को पैदा करता है, बेटा
ये तो आज आज साढ़े पाँच सौ साल से ये चला आ रहा है, ये पहले क्यों नहीं हुआ? ये मैं सुनता, ये तो इतिहास में लिखा गया है कि ये ऐसे था मंदिर, ऐसा था जो है इसने कब्जा कर लिया, ये वो हुआ।
नहीं, आप बोले कि राम को लाए योगी, योगी राम को लाए कि राम हमको आपको लाए?
नहीं नहीं, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, तो वो वो करना चाहिए हमको ना, हम क्यों नहीं कर पाए?
क्यों नहीं होगा ना, सब होगा।
कहा अब यही होता होता तो आज इतने साल से रोटियां सेकते लोग चले आए।
अगर योगी जी योगी जी
बहरहाल मुझे इस चीज से थोड़ा सा बरी कीजिए।
रोटियां तो योगी जी भी सेक रहे हैं अस्सी बीस बोल के और राम के नाम पे वोट मांग के। राम के नाम पे वोट क्यों मांगते हैं?
राम राम के राज में गुलामी रही,
वोट मांगिए काम के नाम पर, भगवान का इस्तेमाल करते हैं।
नहीं नहीं, हाँ, काम के का, का, काम के काम के
गुलामी रही सब
तो भगवान भगवान राम राम जय श्री राम खाली करते हैं और कुछ बस वही होना चाहिए उस।
काम के मामले उन्होंने विकास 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 मुद्दा विकास विकास होना चाहिए,
लेकिन लेकिन
विकास के नाम पर कोई बोल ही नहीं रहा है। विकास होगा, हमारे पढ़े लिखे युवाओं को नौकरी मिलेगी, कब मिलेगी, कब
विकास विकास भी है।
है
महंगाई कम होगी?
तेल जो है दो सौ रुपये किलो हो गया, सरसों का तेल जो है दो सौ रुपये किलो हो गया।
थोड़ा आगे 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 आई क्या? हम्म
क्यों हो गया? इतना महंगा था तेल।
सर्दी फूटे तेल नहीं मिलत,
है, आप जाना क्यों चाह रहे हैं आप?
चार सौ रुपये सिलेंडर एक हजार
जाना इसलिए चाह रहे हैं भाई साहब, हम कभी से बैठे
जो सिलेंडर
बिक रहा है,
थे भाई साहब मोची के पास जो है
छह सौ पाँच सौ में था वो हजार
अच्छा
तो हम
एक हजार बिक रहा है सिलेंडर खाली पड़ा।
रुपया हो गया, हजार रुपये में सिलेंडर हो गया।
आइए दिखाते सब, आइए घर घर सिलेंडर दिखाते, ललका सब सिलेंडर रखा हुआ है, एक सिलेंडर आज तक भरा नहीं गया।
एक मिनट, एक एक करके। हाँ,
एक हजार कोई फ्री के दही सबके विकलांग कहते यार, औरतें खाना नहीं बनाते उस, उसके लिए। आज उसका महंगाई हो गया, भरा नहीं पा रहे हैं लोग।
ठीक है। जरा इनका कहना यह है भाई साहब का, मैं ज़्यादा समय नहीं लूँगा क्योंकि मेरे पास भी काम है। ये कह रहे हैं कि जो है कि ए, सिलेंडर जो है खाली है, ठीक है। आज आज then है इस सरकार की। सुबह उठता है आदमी, पहले कहाँ जाता है? पेट साफ करने, वो सरकार की देन है। उसके बाद
पहले पेट साफ नहीं करता था, रखे रहता था पेट साफ।
नहीं नहीं नहीं, नहीं एक मिनट, वो सरकार की देन है कि पहले लोग बाहर जाते थे, आज जो है शौचालय में जाते हैं, ठीक है। नहीं जाते हैं, बहुत आदमी जाते हैं, लेकिन कम हुआ क्यों नहीं, कहीं कहीं यदा कदा में है।
हम्म
उसके बाद औरतें चूल्हा फूंकते फूंकते आंख उनका जो है लाल हो जाता था, ठीक है।
अरे वो तो नाम के दिए हैं, काम के थोड़ी है। वो साल भर में दो साल में खत्म हो जाता।
औरतों औरतों का चूल्हा फूंकते फूंकते आंख लाल हो जाती थी।
एक एक करके इनको बोलने दीजिए। हाँ
आज क्या है, उज्ज्वला गैस है, सबको घर घर जो है गैस मिली हुई है।
हम्म हम्म हम्म
उसके बाद मुफ्त में हमको राशन मिल रहा है।
जो इकतीस मार्च को खत्म हो जाएगा।
बहरहाल अभी कोरोना काल में
बहरहाल नहीं, इकतीस मार्च को खत्म हो जाएगा, इकतीस मार्च को खत्म हो जाएगा, पता है ना आपको?
वो वो होगा, हो सकता है खत्म हो जाए या बढ़े, जो उसकी बात हम नहीं कर रहे हैं।
हम्म
अभी प्रेजेंट टाइम में हमको मिल रहा है, ठीक है
हम्म चलिए अब जरा इनकी सुन लिए, अब आप कुछ कहना चाहते।
तो लैट्रिन चलत नहीं सरकारी, जितना ही सरकारी लैट्रिन बात करते हैं सब बेकार बात है। सारी बगीचा देख रहे हैं आप, पैदल नहीं चल सकते। इस बस्ती के लोग दिखा ले, एक भी लैट्रिन चालू हो सरकारी, सारी लैट्रिन बंद है, एक भी लैट्रिन नहीं चालू हो रही है।
गैस का हालत तो ये है कि कीमत बढ़ने से बहुत घर में मैं गया हूँ, चूँकि मैं पच्चीस तीस ज़िले में घूम चुका हूँ, सैकड़ों ऐसी महिलाएं हैं, गैस सिलेंडर किनारे रखा है, आप फिर फूंक रही है वहीं जैसे फूंक रही थी, क्योंकि कीमत तो एक हज़ार हो गया।
पूरा बगीचा गंदा पड़ा है।
महंगी तो है गैस
जी। नहीं नहीं, अब ये इस, इतना ये, ये कहाँ देख रहे हैं आज?
अरे गांव में जहां एक गैस सिलेंडर जलाया जाता था, गांव में जहां एक गैस सिलेंडर जलाया जाता था, अब घर में चार चार गैस सिलेंडर जल रहा है।
है क्या? हाँ
जहां गांव में एक दो गाड़ियां थी, आज घर में चार चार गाड़ियां है। पेट्रोल महंगा नहीं होगा, गैस महंगा नहीं होगा तो कहां से आएगा?
सही बात है, ये भी आपका एक तर्क है। मान लीजिए तो पेट्रोल महंगा है तो अब साइकिल वाइकिल से चलना चाहिए लोगों को, और गैस महंगी हो गई तो फूकनी फूकना चाहिए।
तो साइकिल से चलना चाहिए। नहीं नहीं, वो तो महंगाई तो हम और मेरा भाई एक और बोल रहे थे सौ सौ दो सौ रुपये लीटर हो गया है। हम किसान आदमी है ना, किसान आदमी है, सौ सौ ही बोए ना, उसको हम दो सौ रुपया का रेट क्यों नहीं बेच रहे हैं?
हम्म हम्म।
आप आप क्या करो, पीछे से आए हो मोची जो है?
हाँ, मैं एक आ रहा हूँ। गैस सिलेंडर पर अरे ठीक है, यहाँ पाँच सौ रुपये लकड़ी कुंटल हो गई है।
हाँ वो भी महंगा हो गया।
हाँ,
हाँ, आप कुछ कहना चाह, क्या नाम है आपका?
मोहम्मद लतीफ़। मेरा मोहम्मद लतीफ़।
है हाँ, चलिए मोटे तौर पर आप कुछ कहना चाहते हैं? अब खत्म हो रहा है, इनका कुछ जवाब है?
देना जवाब।
राष्ट्र आज कहाँ से कहाँ पहुंच गया।
हाँ।
आज पूरे दुनिया में जो है डंका बजा रहा है राष्ट्र भारत, ठीक है।
हाँ। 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 हाँ।
यही यही राइफल, यही यही असलहा, यही सब रहता था, जंग लग जाता था। आज जो है पूरा पूरे भारत में डंका बज रहा है पूरा जो है, तो कहाँ किसकी वजह से?
मेन गुंडा ही हो जाएगा तो लीडर तो क्या करेगा? जब मेन गुंडा ही लीडर हो जाएंगे तो और लोग जनता क्या करेगा? जनता खुद ही परेशान रहेगा।
चलिए अब हाँ,
भाई साहब कह रहे हैं राष्ट्र एक नंबर एक पे हो गया है।
हाँ।
यूक्रेन में भारतीय भारतीय फंसे हैं, वहाँ से लाने के लिए वो गुहार लगा रहे हैं, हमको यहाँ से निकाला जाए, लेके आया जाए।
हाँ।
सरकार कोई व्यवस्था नहीं कर पा रही है, कहाँ से नंबर एक पे हो गया? और वहाँ रेट रेट कितना बढ़ गया।
अब ये जीत कौन रहा है इधर जौनपुर में?
पंकज पटेल, सपा प्रत्याशी।
यहाँ पटेल वोट कितना मिल रहा है?
हाँ।
लोग कह रहे हैं पटेल बीजेपी और उसमें बटेगा।
नहीं बटेगा फुल।
आप पटेल हो?
नहीं, हम मुस्लिम हैं।
अच्छा, मुस्लिम तो हो तो चलो मुस्लिम ज्यादा जा रहा होगा, लेकिन पटेल और बाकी
पटेल को सब समाज वोट करेगा।
हाँ।
पंकज पटेल
अब वो तो बीजेपी भी कर रही है, उनको सारा वोट करेगा।
तो हवा बना रहे हैं।
अच्छा।
ये सब हवा बना रहे हैं।
आप लोग भी तो हवा बना रहे
वाले ऐसे ही हवा बनाते हैं, झूठ बोलते हैं, झूठे वादे।
बीजेपी तो यहाँ से जैसे बोले सपा निकाल रही है, यहाँ तो बीजेपी और सपा में दोनों में एकदम काफी देर से लड़ाई होगा, टक्कर में।
तेज कौन चल रहा है ज्यादा?
अब बीजेपी मतलब सपा वाले बोलेंगे, सपा वाले आदमी बोलेंगे।
आप अपना बता दो।
बीजेपी।
क्या नाम है आपका?
राजकेशर बिंद।
राजकेशर बिंद। अब नाम और सरनेम गौर करते जाइए और अंदाजा लगाते जाइए। समीकरण मैंने बता दिया। अब ये सड़क जो यहाँ से जा रही है जौनपुर की तरफ, यहाँ से जौनपुर कितना किलोमीटर है?
नहीं, इधर जौनपुर नहीं, इधर
है? जौनपुर यहाँ से कितना किलोमीटर है?
दो किलोमीटर
दो किलोमीटर है।
उसके बाद प्रतापगढ़ हो जाएगा। दो किलोमीटर
दो किलोमीटर के बाद प्रतापगढ़। तो प्रतापगढ़ में तो चुनाव हो चुका है। तो अब यहाँ से हम चलेंगे जौनपुर, मछली शहर, कुछ और इलाकों को देखते हुए आगे कहाँ जाएंगे पता नहीं, रात में कहाँ रुकेंगे पता नहीं, लेकिन अगले दौर का चुनाव तीन तारीख को, उसके बाद सात तारीख को जहाँ चुनाव होगा उनमें से किसी इलाके में रहूँगा। और लगातार जो कुछ चुनाव के दौरान ऐसे चाय के दुकानों पर गांव में जो लोग बोलेंगे। आइए भाई, एक एक देखिए, एक कई बार क्लोजिंग करते रहते हैं तभी कोई आते हैं। हाँ, क्या नाम?
धन्यवाद करता हूँ।
हाँ।
यहाँ सांड के लिए बहुत दिक्कत है।
है?
सांड के लिए बहुत दिक्कत है।
सांड के लिए दिक्कत है तो हम क्या करें? सांड की क्या दिक्कत?
पूरा खा ले जा रहे हैं।
हाँ।
गेहूँ
किसानों को बहुत परेशानी है ना, सांड से बहुत परेशानी है।
हाँ, इनको बोलने दीजिए। हाँ,
अभी हाँ क्या रहे हैं किसान इतना हो गए, गोरू इतना हो गए हैं, गेहूँ खा ले जा रहे हैं।
हाँ
हाँ, हम तार और घेर के रखे हैं वहाँ।
योगी जी से बोलिए क्या कहते हैं, योगी जी को इधर बोलिए।
योगी जी क्या बोले?
मोदी जी ने बोला है दस मार्च को सरकार बन जाएगी तो सब सांड से मुक्ति दिला देंगे। कोई फार्मूला खोज लिया है? गोबर भी बेच सकते हैं आप और हमारा पशु से भी पैसे कमा
नहीं कर पाएंगे
कुछ भी। इतना पाँच साल में कुछ नहीं कर पाए तो आप क्या करेंगे?
हाँ।
का भी फार्मूला है जो सांड बुलाएंगे हम उनको।
अब तो जाने जाने वक्त बहुत स्कीम निकालते हैं मोदी जी, योगी जी।
अरे भाई इनको बोलने दो ना जरा। हाँ, क्या नाम है आपका, पूरा नाम?
मौजीलाल, मौजीलाल बिन बिन मौजीलाल बिन।
अच्छा, क्या पूरा नाम? मौजी लाल बिंद। एक और बिंद थे यहाँ पे। हाँ पे देखो, ये तो मतलब मैं थोड़ा जातीय समीकरण समझने की कोशिश करता हूँ। इसका मतलब बिंद बिरादरी में भी बंटवारा है ना यहाँ।
हाँ यस यस। अब जहाँ अब जैसे मतलब लोग रहेंगे वैसे बोलेंगे, देख के सब माहौल सब देख के। हम तो हैं बीजेपी का आदमी, खुलेआम।
हम्म।
अब सपा के नहीं, ऐसे कुछ नहीं है, ऐसे बोले यहाँ ऐसे कुछ नहीं।
ये सपा के आदमी हैं, ये सपा के आदमी
अरे हम आप
ऐसा नहीं है।
हमको जानवर से दिक्कत है, जानवर हमारी व्यवस्था का है, जानवर
हैं?
जानवर से बहुत उनके बहुत योगी जी काम से भी हम लोग सही नहीं संतुष्ट।
से इतना हम तार घेर के रखा हूँ वहाँ।
चलो बहरहाल अब खत्म करेंगे, अब खत्म कर।
बिंद लोगों से ही बात करते हैं या और भी अन्य जातियों से भी?
नहीं आपसे बात कर, आ गया आपके पास, आप बताइए क्या शुभ नाम है आपका?
जी बताएं, क्या पूछना चाहते? शुभ नाम ब्रजेश कुमार मिश्रा है हमारा।
हम तो ऐसे दुकान पे सबसे बात करते थे, बीस लोग थे।
हमारा नाम ब्रजेश कुमार मिश्रा है।
हाँ, तो यहाँ बीस लोग थे, बीस लोगों से बात की, अब तो जाते हुए मिले, तो हम तो सबसे यही पूछते हैं कि क्या माहौल है, किसकी सरकार बनती दिख रही है।
जी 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 बताएं क्या पूछ। सरकार बीजेपी की बन रही है।
हाँ
योगी जी पुनः दो हज़ार बाईस में मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं।
हाँ,
पूरे हिंदुस्तान की कोई भी ताकत उत्तर प्रदेश में योगी जी की सरकार बनने से नहीं रोक सकती है।
बहुत बढ़िया। और कुछ कहना चाहते हैं आप?
बिल्कुल, जो आप पूछेंगे उसका जवाब हम देंगे।
अब जैसे जैसे यहाँ जो बीजेपी के कैंडिडेट हैं, ये है मुंगरा बादशाहपुर, हाँ वो भी ब्राह्मण है, और बीएसपी के भी कैंडिडेट ब्राह्मण है, तो कुछ वोट बटेगा ब्राह्मण वोट?
जी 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 कोई वोट बंटने नहीं जा रहा है।
हाँ
ब्राह्मण बुद्धिजीवी वर्ग है, वो जानता है कि उसका भला कहाँ होगा।
हाँ हाँ
और यहाँ जाति समीकरण इस बार तोड़ करके रिकॉर्ड तोड़ मतों से भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी जीतने जा रहे हैं।
हाँ हाँ।
सारे आंकड़े फेल होंगे।
अब मैं थोड़ा दूरी बना रहा हूँ, आपके मुंह से गुटखा बाहर आ रहा है।
जी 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 सारे आंकड़े फेल होंगे।
अब ये इतना क्यों खाते हैं आप लोग, थोड़ा कम क्यों नहीं करते हैं? बीच में जंप करके देखिए, इस पे आया मैं डिस्टेंस बनाया दो फीट है।
कम हो जाएगा, कम हो जाएगा। सारे आंकड़े फेल होंगे।
हाँ
पुनः जो है यहाँ भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी जीतने जा रहे हैं चुनाव।
हाँ, चलिए अब खत्म करते हैं क्लोजिंग।
जी।
अरे क्या बात करो, मैं आपका प्रणाम करूंगा, ऐसे मत करो भाई। इनको जो है कुछ इनकी मदद करिए उपेंद्र, ठीक है। अरे आप, मैं आपके प्रणाम करूंगा, आप मेरे से बड़े हो, ऐसे मत करो, आप मेरे से बड़े हो उम्र में, आप ऐसे क्यों इतने भावुक हो गए अचानक आके? भाई इनका देखो उपेंद्र, आप बैठो अपनी सीट पे बैठो, आप चलो अपनी सीट पे बैठो, अपनी जगह बैठो, चलो ये रखो आप। चलिए बहरहाल पता नहीं भावुक हो गए वो। खैर तो इस वीडियो को ख़त्म करते हैं और अब चलते हैं जौनपुर की तरफ। प्रणाम, आप बैठो, चलिए नमस्कार।